जटाटवीगलज्जलप्रवाह पावितस्थले कलेवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिकां जटाटवीगलज्जलप्रवाह पावितस्थले कलेवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिकां टमट्टमट्टमट्टमन्निनादवट्टमर्मयं टमट्टमट्टमट्टमन्निनाद।
जय चक्रधारी। दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल में चक्रधारी में। आज हम जिस वस्तु पर चर्चा करेंगे वो नारायण की वस्तु है, भगवान विष्णु की वस्तु है और यह मानवता के लिए, मानव सभ्यता के लिए एक वरदान है। यह बहुत ही सकारात्मक, बहुत ही पवित्र और यहाँ तक कि ऐसी वस्तु मानी जाती है कि जिसके अंदर यदि हम जल भरकर रख देवें तो वह जल संसार की समस्त पवित्र नदियों का संगम कहलाता है। इतनी पवित्र वस्तु है शंख। शंख जिसे नारायण सदैव अपने साथ रखते हैं, जिसे नारायण अपने कर कमलों में धारण करते हैं। नारायण का कोई भी अवतार हो, चाहे बुद्ध अवतार, चाहे वराह अवतार, चाहे नरसिंह अवतार, चाहे कृष्ण अवतार, सभी ने शंख को अपने हाथों में रखा है। आइए आज चर्चा करते हैं हम शंख पर। इससे पहले कि हम इस चर्चा को आगे बढ़ाएं, सबसे पहले हम सम्मानित करते हैं श्री नारायण को ही, क्योंकि नारायण का वास सब में है। नारायण में पूरा संसार समाहित है। शिव भी नारायण है, ब्रह्मा भी नारायण है, हम लोग भी जितने प्राणी हैं हम सभी में भी नारायण समाहित हैं। जो जीव हो चाहे निर्जीव हो, सब में नारायण समाहित हैं। तो सबसे पहले इसको आरंभ करते हैं हम भगवान शिव का अभिषेक कर करके। जय चक्रधारी, जय चक्रधारी, हर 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 महादेव। जय चक्रधारी, जय चक्रधारी, जय चक्रधारी। ओम चक्रधारी नमः। हर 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 महादेव। सामान्यतः कहा जाता है कि शिवलिंग का अभिषेक शंख से नहीं किया जाता, किंतु ये बात थोड़ा सा इसमें फेरबदल की आवश्यकता है, या यूं कहूं कि क्यों नहीं किया जाता, इसका कारण आप लोगों को पता होना चाहिए, या क्यों किया जाता है इसका कारण भी आप लोगों को पता होना चाहिए। पहली चीज़ तो यह है कि जो सामान्य शिवलिंग होते हैं उसमें जो भी धाराएं बहती हैं, मैं आपको पूरा वैज्ञानिक तथ्य समझा रहा हूं, जो भी ऊर्जाओं की यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की जो धाराएं बहती हैं वह ऊपर से लेकर नीचे तक आती हैं। इस प्रकार से शिवलिंग का निर्माण किया जाता है कि सभी धाराएं जब ब्रह्मांड से लेकर के सीधी शिवलिंग पर आएँ और उसको शिवलिंग इकट्ठित कर करके एकत्रित कर करके समाज में फैला दे, इस प्रकार से शिवलिंग कार्य करता है। तो यह इसका वैज्ञानिक दृष्टिकोण है। अब जो शंख है वो अपने आप में एक ऊर्जा का पुंज है। शंख में ऐसा क्या होता है कि शंख से शिव को जल अर्पित नहीं करना चाहिए? तो कारण सिर्फ इतना ही है क्योंकि जो वर्टिकल एनर्जीज ब्रह्मांड से आ रही हैं इस तरह से फ्लो हो रहा है, वहीं शंख की जो एनर्जीज है वो ऐसे फ्लो होती हैं हॉरिजॉन्टल, इस प्रकार से शंख की ऊर्जाएं चलती हैं। तो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल मिलकर के आपस में इसका जो है क्लैश होता है। क्लैश होने के कारण दोनों ही ऊर्जाएं काम नहीं कर पाती हैं। इस कारण से सामान्यतः कहा जाता है कि शंख के माध्यम से शिवलिंग का अभिषेक नहीं करना चाहिए। किंतु यदि शिवलिंग पारद के बने हो, यानी कि पारदेश्वर शिवलिंग हो, उस पर आप शंख से अभिषेक कर सकते हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण है कि ब्रह्मांड से जो भी ऊर्जाएं आती हैं, कहीं से भी आओ, पारस शिवलिंग में वो क्षमता है जो हर ऊर्जा को सर्कुलर लेवल में फॉर्म कर देता है, यानी कि गोलाकार रूप में उसको स्थानांतरित कर देता है, उसका परिवर्तन कर देता है। पारस शिवलिंग हर चीज़ को गोल कर देता है। तो गोल क्यों? ब्रह्मांड का स्वरूप गोल है, पृथ्वी गोल है, यहाँ तक कि हम जो चपाती यानी कि रोटी खाते हैं वो तक गोल है। हमारा आप देखिए खाने की, भोजन करने की थाली गोल है। तो सारा संसार, सारा ब्रह्मांड सब कुछ सर्कुलर है। सर्कुलर का कोई अंत नहीं होता है, ना उसकी बिगनिंग है ना उसका एंड है, यानी कि ना आदि ना अंत। यह क्षमता केवल पारस शिवलिंग में है। इसलिए पारस शिवलिंग पे यदि आप शंख के माध्यम से यदि जल अर्पित कर भी देते हैं तो घबराने की कोई दिक्कत नहीं है, घबराने की कोई बात नहीं है। आप बिल्कुल कीजिए, बल्कि उससे ये होगा कि जो ऊर्जा का स्तर है उसके अंदर और बलवित और बलवान वो स्तर हो जाएगा। यहाँ तक कि गाड़ी के पहिए गोल हैं, मतलब इसके उदाहरण तो कितने ही दिए जा सकते हैं। हर चीज़ गोल, कोई भी मशीनरी का निर्माण होता है तो वो गोल गोलाकार रूप से उसको काटती है, मशीनें घूमती हैं तो गोल घूमती है, पॉलिशिंग मशीन गोल होती है। कोई भी उदाहरण आप लीजिए तो वो गोल ही आपको मिलेगा। यहाँ तक कि कैमरे के जो लेंस होते हैं वो भी गोल होते हैं। तो गोल अपने आप में एक पूर्ण अवस्था है। इस वजह से जो है ऊर्जा यदि गोल हो जाती है तो उसका स्तर चरम स्तर, सर्वश्रेष्ठ स्तर माना जाता है। तो यह क्षमता पारद में है, इसलिए पारद का अभिषेक शंख से किया जाता है। कई कथाएं हैं कि शंख से नहीं करना चाहिए, वो कथाएं अपनी जगह हैं, किंतु आप इसके पीछे वैज्ञानिक कारण क्या है, क्यों करना चाहिए, कहाँ करना चाहिए और क्यों नहीं करना चाहिए, वो आपको मैंने स्पष्ट करने का प्रयत्न किया है। अब हम आगे बातचीत करते हैं शंख पर। शंख के क्या क्या चमत्कार हो सकते हैं, कितना वो मानवता के लिए कल्याणकारी साबित हो सकता है, किस प्रकार से आपको वो दैनिक दिनचर्या में लाभ पहुंचा सकता है, किस प्रकार से आप इससे स्वास्थ्य पा सकते हैं, वास्तु दोष से निपट सकते हैं, किस प्रकार से आप अपने मन मस्तिष्क को शांत कर सकते हैं, योग की चरम अवस्था पे जा सकते हैं, शरीर के सातों चक्रों को जागृत कर सकते हैं, निरोगी रह सकते हैं, शरीर के स्टोन्स को यानी कि पथरी को आप खत्म कर सकते हैं, किडनी के रोग को, शुगर को खत्म कर सकते हैं। यह सब क्षमता शंख में है। हड्डी संबंधित कोई भी रोग हो तो आप शंख से आप उस रोग को समाप्त कर सकते हैं। आगे हमारी चर्चा उसी पर होगी। शंख की एक छोटी सी कथा है। शंख जो है वो समुद्र मंथन से उत्पन्न हुआ माना जाता है, इसीलिए इसको लक्ष्मी का भाई कहते हैं। अब इसके पीछे बहुत ही रोचक बात आप जानिए, चूंकि आज भी प्रत्येक बहू को, किसी घर में आने वाली बहू को लक्ष्मी का रूप माना जाता है। और जो पहला शंख था उसका नाम था साला, यानी कि इस रिश्ते से लक्ष्मी का जो भ्राता है, सहोदर है, वो शंख है जिसका नाम साला था। इसलिए आज भी आने वाली बहू को, उसके भाई को साला नाम से पुकारा जाता है कि यह इनका साला है, यानी कि उस कन्या का जिसको माता का लक्ष्मी का रूप माना जा रहा है उसका भाई है। कितना सम्मान दिया जाता है हमारी संस्कृति में, यह हमारी संस्कृति है। अब आपको बताते हैं कि शंख आखिर काम कैसे करता है, किस प्रकार से। सबसे पहला प्रयोग यह है शंख का कि शंख में रखा पानी, चूंकि सभी नदियों का संगम माना जाता है, तो यदि आप सुबह सुबह खाली पेट रोज इस पानी का, इस जल का पान करते हैं तो आपके शरीर में सबसे पहला काम यह होगा, चुस्ती और फुर्ती बहुत तेज हो जाएगी। जो लोग थकान महसूस करते हैं जीवन में, वो कहते हैं पूरा रात भर सोकर भी ऊर्जा अनुभव नहीं हो रही है, या सामान्यतः आलस बहुत आता है, इस पानी को पीने मात्र से उनके शरीर में चुस्ती फुर्ती कमाल की दौड़ जाएगी। जो माता जिसके गर्भ में कोई संतान हो, यदि वो इस शंख में रखा पानी सुबह सुबह पीती है तो आने वाली संतान को कभी पोलियो नहीं होगा, गूंगी बहरी वह संतान नहीं होगी, बोलने में बहुत ही स्पष्ट होगी, बहुत ही मृदु होगी, उसकी वाणी बहुत मीठी होगी। यानी कि दस लोगों के बीच खड़े होकर यदि वो बोले तो सभी लोग आकर्षित हो जाएं, इतनी जबरदस्त ऊर्जा का स्तर उस आने वाली संतान को प्राप्त होगा और माता का स्वास्थ्य भी इससे बहुत सही रहता है। तो शंख में ऐसी ऊर्जाएं हैं। अभी वर्तमान में हमारा जो मेडिकल साइंस है वो डोज देता है, दवाइयाँ देता है, इंजेक्शंस देता है, टीके देता है। पहले भी तो ये सब चीज़ें हुआ करती थी, पहले भी तो इस प्रकार के खतरे थे कि पोलियो हो गया तो कैसे बचाया जाए, या बच्चा मंदबुद्धि हो गया तो कैसे बचाया जाए। यह उसका इलाज है, उपाय है। आप शंख में रखा पानी पीजिए, एक भी बीमारी इनमें से नहीं होगी। और बौद्धिक क्षमता का तो कहना ही क्या, बहुत तेज, बहुत गति से बौद्धिक क्षमता भागती है। तो यह ऊर्जा शंख की है, पहली चीज। दूसरी चीज, यदि शंख में रखा दूध आप पान करते हैं रात्रि में या सवेरे, तो विश्वास मानिए कैल्शियम की कमी कभी भी आपके जीवन में नहीं आएगी। ऐसा कैल्शियम और ऐसा फास्फोरस जो कभी भी आपके शरीर के अंदर नुकसान नहीं करेगा, पूर्ण रूप से प्राकृतिक, संपूर्ण रूप से प्राकृतिक। यह ऊर्जा केवल शंख में है। जिन लोगों को नज़र बहुत जल्दी लगती है, जो लोग बार बार बीमार होते हैं, वे भी यदि शंख का पानी पिएंगे या दूध पिएंगे तो वे बीमार होना बंद हो जाएंगे।
जिन लोगों को याददाश्त क्षमता कमज़ोर महसूस होती है, अनुभव होती है, उनको लगता है कि एक बार कोई चीज़ बताई गई है वो बार बार उसको भूल जाते हैं, एक ही चीज़ को बार बार दोहराना पड़ता है तब भी मुश्किलों से उनको याद रह पाता है। उस अवस्था में भी यदि व्यक्ति शंख का पानी पीता है तो शंख के माध्यम से उसकी यह बीमारी दूर हो जाएगी। फास्फोरस की मात्रा भी शंख में पाई जाती है। ठोस रूप में फास्फोरस बहुत कम निकलता है, किंतु एक ऊर्जा के तौर पे, ऊर्जा के स्तर के तौर पे हम यदि फास्फोरस को लेना चाहते हैं, क्योंकि शरीर का यह एक आवश्यक घटक है, तो शंख का पानी आपके लिए बहुत कमाल का हो सकता है। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि दिन भर आप धातु के अंदर रखा पानी या तो चांदी में पीजिए, या तांबे में रखा पानी पीजिए, या सोने में रखा पानी पीजिए। यदि नहीं तो आप यदि शंख का पानी पीते हैं तो इन तीनों धातु में रखे जैसे पानी का असर आपको मिलेगा। आप स्वस्थ रहेंगे, निरोग रहेंगे, आपका कायाकल्प हो जाएगा। एक जो मेरे गुरुदेव हैं, उनके जो मित्र हैं, उन्होंने अपने जीवन में कायाकल्प किया है। कायाकल्प कैसे किया है? देसी गाय के दूध को वो पीते हैं शंख में डाल करके, तुरंत दूध निकाला, सीधा शंख में निकालते हैं और उसको पीते हैं। बस शर्त ये उन्होंने बताई है कि इसके यह क्रिया करने पर नमक जीवन में नहीं खाना चाहिए, इससे कायाकल्प होता है। कायाकल्प का तात्पर्य बुढ़ापा आना बंद हो जाता है, उम्र बढ़ना बंद हो जाती है, मानो उम्र वास्तव में ही थम सी गई हो। यह वास्तव में होता है। यह आयुर्वेद की ताकत है, यह हमारे शास्त्रों की ताकत है। आप दिन भर शंख में पानी रख करके आप पानी पी सकते हैं। जब भी आप जलपान करें तो शंख के माध्यम से ही करें। आप देख लीजिए इस प्रकार से जैसे मैंने अपने सामने रख रखा है, तो ये एक सामान्य शंख है, सर्वाधिक काम आने वाला शंख है, सबसे ज़्यादा ऊर्जाएं भी इसमें होती हैं। एक मानव के लिए यह वरदान है। तो विभिन्न प्रकार के अलग अलग आकार में, साइज में ये शंख मैंने आपके सामने रखे हैं, आप इनको देख लीजिए। इस प्रकार से ये जो शंख हैं विभिन्न आकार के शंख हैं, छोटे बड़े और उससे भी बड़े। अब करना क्या है कि आपको जब भी शंख में पानी रखें तो आप ये देखिए, आप चाहें तो इस प्रकार से रुद्राक्ष के ऊपर आप शंख को रख सकते हैं, जिससे इसकी ऊर्जाएं और बढ़ जाएं। या रुद्राक्ष के स्थान पर आप इसके अंदर का चावल भी भर के रख सकते हैं, या आप इसको लकड़ी के पात्र में भी रख सकते हैं शंख को, या आप इसके अंतर्गत koudiyan, जो कौड़ी होती है, जैसे ये इस प्रकार से ये जो koudiyan हैं, इन कौड़ियों को रख करके बिछा करके भी आप इसके ऊपर शंख रख सकते हैं। इन कौड़ियों के ऊपर रखा जा सकता है शंख, या आपके पास चांदी का कोई बर्तन है तो उसमें भी शंख को रखा जा सकता है। तो इस प्रकार से रख करके आप शंख में पानी भर करके रखिए। हरदम शंख में पानी हमेशा भरा रहना चाहिए, ये खाली नहीं रहना चाहिए। आप पानी पीजिए, इसको रख करके तुरंत पानी भर दीजिए और वापस इसको ढक दीजिए। तो ये इस प्रकार से शंख कार्य करता है। हम शुरुआत करते हैं इसका जलपान कर करके। जय चक्रधारी।
ये शंख का पानी मैंने पिया है, क्यों? क्योंकि अब इसकी अगली क्रिया मैं आपको बताने वाला हूं। अगली क्रिया में कैसे इसको प्रयोग में ले आया जाता है। शंखनाद यदि घर में किया जाए तो आपके घर का वास्तु दोष समाप्त हो जाएगा। जिस व्यक्ति का सर दर्द हो रहा हो, यदि आप उसके पास बैठ करके शंख बजाएंगे तो निश्चित मानिए सर दर्द कुछ ही देर में समाप्त हो जाएगा। जिस घर में नकारात्मक ऊर्जा बार बार अनुभव होती हो, यदि आप शंख बजाते हैं, उस बजाने मात्र से ही, शंख ध्वनि से ही वहां का वातावरण एकदम सकारात्मक हो जाएगा। शंख बजाने की तकनीक क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। इधर से इसमें फूंक मारी जाती है और शंख जब भी बजाया जाता है तो इसका एंगल इस प्रकार से रहना चाहिए, यानी कि थोड़ा तिरछा और वो भी ऊपर की ओर। यह इसका शुरू का भाग है, यह इसका पृष्ठ भाग है, पीछे का भाग है। तो इस प्रकार से शंख आप देख सकते हैं मेरे हाथ में। इसको बजाने की तकनीक क्या है वो भी आपको मैं सिखा देता हूँ, बड़ी ही आसान है। लोग इसको गुप्त रखते हैं, किंतु शंख बजाना बहुत आसान काम है। इसको विजय घोष का प्रतीक माना जाता है। कोई भी शुभ कार्य को आरंभ करने से पहले शंख घोष किया जाता है। तो यहां से हम फूंक मारेंगे। फूंक मारने का तरीका क्या है, शंख किस प्रकार से कार्य करता है? यह इस प्रकार से कार्य करता है कि थोड़ी चीज यदि हम इसमें डालें उसको ये बहुत ज्यादा बढ़ा देता है। यानी कि थोड़ी सी हवा हम इसमें डालेंगे तो आवाज बहुत तीव्र आएगी, बहुत तेज आएगी। यह शंख की विद्वता है, यह शंख का कार्य प्रणाली, कार्य करने का तरीका है। तो मैं आपको बताता हूं, अब जब भी इसके अंदर फूंक मारेंगे तो बड़ा आसान एक तरीका है। जैसे मुख से यदि आप इतनी सी आवाज निकालते हैं, इस प्रकार से आवाज जो निकालते हैं, उतनी सी आवाज आपको शंख में निकालनी है। आप मान के चलिए शंख बज उठेगा और ऐसा बजेगा कि आपके शरीर में कंपन आपको अनुभव हो सकता है, आपके आजू बाजू बैठे हुए लोगों के शरीर में उनको कंपन अनुभव हो सकता है। आइए उदाहरण के लिए और बढ़ते हैं। हमने शंख लिया, मुंह पे रखा, इस प्रकार से शंख बजाया जाता है। इसको बजाने के पश्चात आप जो है घर में आप रख लीजिए, वापस इसमें जल भर दीजिए। जल भर करके आप इसको ढक करके रख दीजिए। जब भी आपको प्यास लगे आप ये पानी पीते रहिए और शंखनाद से आपके घर की ऊर्जाएं बहुत ही सकारात्मक हो जाएंगी। देवताओं का आगमन आपके घर में होने लगेगा, लक्ष्मी का आगमन आपके घर में होने लगेगा। यहाँ तक कि कोई भी शुभ कार्य हो, शुभ मुहूर्त हो, शुभ घड़ी हो, तो आप शंखनाद कीजिए, आपको बहुत अच्छा अनुभव होगा। जब घर में किसी बच्चे का जन्म होता है उस समय दो चीज़ों को बजाया जाता है। एक तो कांसे की थाली, कांसे की थाली को बजाया जाता है, यह मैं दूसरे एपिसोड में बता चुका हूं जिसमें हमने कांसे के ऊपर बताया था। साथ में उसी घड़ी में शंख को भी उस घर में बजाया जाता है। इससे होगा क्या, इससे आने वाले बच्चे का जो भाग्य है, उसका भविष्य है, वह बहुत बलवान हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो ये शंख है आप देख सकते हैं आपके सामने, छोटे बड़े साइज में विभिन्न आकार में शंख आते हैं। ज़रूर आप इसको अपने घर में रखिए। आप नहीं बजा सकते हैं तो अपने बच्चों को कहिए बजाने के लिए, और इसका जल आप सभी लोग पान कर सकते हैं। इस प्रकार से शंख का प्रयोग है। और मैं अब अगली चीज़ बताता हूँ कि जब शंख में रख कर के दान दिया जाता है तो उस दान का फल भी कमाल का मिलता है।
आइए बढ़ते हैं उस घड़ी की ओर, कैसे वो चीज़ होती है। यदि आप किसी भी ग्रह से पीड़ित हैं, उस ग्रह का दान यदि आप शंख में रख करके देते हैं, जैसे यदि बुध ग्रह की दशा चल रही है और वो विपरीत है, तो आप मूंग, साबुत मूंग यदि शंख में रख करके दान देते हैं तो उसका जो फल है, जैसे आपने मान लो पाव भर दाल, पाव भर मूंग साबुत आपने रख करके शंख के माध्यम से दान किए, तो उसका फल आपको सौ गुना बढ़ करके मिलेगा। यह शंख का चमत्कार है। कुछ थोड़ी मात्रा में दी गई चीज़ कई गुना बढ़ करके आती है। यदि आप सोमवार को चंद्र के लिए शंख में रख करके चावल का दान करते हैं तो चंद्रमा की सभी जो चीज़ें हैं, यानी कि ग्रह दशाएं हैं, वो शांत होगी। चावल का प्रयोग आप यही सेम चीज़ यदि शुक्रवार को करते हैं तो शुक्र आपका बहुत मजबूत होगा। आप यदि शुक्र में चीनी का दान या मिष्टी का दान शंख में रख करके किसी ज़रूरतमंद को या मंदिर में या किसी आवश्यकता जिस व्यक्ति को पड़ती है उसको आप देते हैं तो आपका शुक्र ग्रह बहुत मजबूत होगा। तो जो भी जिस भी ग्रह की पीड़ा हो उस संबंधित दान, जैसे सूर्य के लिए यदि आप लाल मसूर का दान शंख में रख करके करते हैं तो सूर्य की दशा आपको बहुत लाभदायक साबित हो सकती है। शनि के लिए आप काले तिल का दान इसमें रख करके, काले तिल डाल करके शंख के माध्यम से आप दान दीजिए तो आपके जीवन के जो शनि संबंधित कष्ट हैं वो कट जाएंगे। राहु के लिए और केतु के लिए जैसे राजमा है, वह अन्न काम करता है, आप राजमा का दान इसमें रख करके दे दीजिए, आपका केतु शांत हो जाएगा। राहु के लिए भी आप मसूर, छिलके वाली मसूर है, उसका आप दान कर सकते हैं, आपका राहु शांत हो जाएगा। इस प्रकार से जौ का दान भी यदि आप करते हैं तो राहु उससे भी शांत होता है। शंख में रख करके आप रविवार के दिन जौ का दान कर दीजिए, राहु शांत हो जाएगा। तो इस प्रकार से जिस भी संबंधित ग्रह का अन्न है, यदि आप शंख में रख करके दान देते हैं तो वो कई गुना बढ़ करके जाता है और उसका परिणाम जो आपको मिलता है वो बहुत सकारात्मक मिलता है। वह दान प्रकृति की दृष्टि में कई गुना बढ़ जाता है। तो यह चमत्कार शंख का है। अब इस प्रकार के दान के लिए किस प्रकार के शंख का प्रयोग करना चाहिए? जो शंख का नाम है ये आप सामने देख सकते हैं, यह शंख है, इसको कहते हैं gada shankh. ये gada shankh आकार में काफी बड़ा है सामान्य से। इस gada shankh में आप जो अन्न है वो भर करके और सामने वाली की झोली में आप डाल दीजिए, अर्पित कर दीजिए। निश्चित मानिए आपका जो दान है वो बहुत फलीभूत होगा, आपकी ग्रह की जो दशाएं हैं वो बहुत ज़्यादा शांत हो जाएंगी। तो यह चमत्कार है शंख का, क्योंकि शंख जो है वो नारायण के परिवार में रहता है। नारायण समुद्र में रहते हैं माता लक्ष्मी के साथ, ब्रह्मा जी के साथ। ब्रह्मा जी की उत्पत्ति भी तो नारायण की नाभि से मानी जाती है। और शंख जो है यह चिन्ह इतना पवित्र माना जाता है कि स्वयं भगवान बुद्ध जो बौद्ध लोग हैं उनकी नाभि का निशान भी शंख को दर्शाता है। इस प्रकार से उनकी मान्यता है। तो शंख के इतने चमत्कार है। यह आपको मैंने दिखाया है gada shankh. अब मैं अगला जो आपको शंख दिखा रहा हूँ बहुत चमत्कारिक वो शंख है, यह सुदर्शन शंख है। यह देखिए आप, सुदर्शन शंख, इसकी जो आकृति है वो सुदर्शन चक्र के समान देखी जा सकती है।
इसको सुदर्शन चक्र को करना क्या है, आपको आपके पूजा घर में रखना है या आप अपने साथ लेके जा सकते हैं। यह देखिए, यह सुदर्शन शंख है। सुदर्शन शंख में बहुत ज़बरदस्त कमाल की ऊर्जाएं हैं। आपके किसी भी संकट को काटने में सक्षम है। आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, सुदर्शन चक्र को अपनी फ्रंट पॉकेट में डाल के ले जाइए। आप किसी कोर्ट मुद्दे में जा रहे हैं जहाँ पे आप निर्दोष हैं फिर भी आपको सजा हो रही है, तो आप इसको अपने साथ रखिए। हो सकता है पूरा पूरा का पूरा फैसला ही आपके जो विरुद्ध है वो बिल्कुल बदल जाए। हालांकि प्रकृति में लिखा है सत्य की जीत हमेशा होती है, किंतु कुछ कारणवश यदि किसी को कष्ट आ जाता है, उस कष्ट को वहीं रोक देने के लिए सुदर्शन शंख बहुत जबरदस्त काम करता है। हर पीड़ा में, हर कोई भी आपकी चीज़ रुक रही हो, काम अटक रहा हो, काम बनते बनते रह जाता है, आप सुदर्शन चक्र को आह्वान करके, प्रार्थना करके अपने साथ ले जाइए, आपका काम हो जाएगा। सुदर्शन शंख में इतनी ताकत है। तो यह है आपके सामने है सुदर्शन शंख, जो किस प्रकार से काम करते हैं वो पूरी चीज़ आपको मैंने बतलाई। यह देखिए, यह है आपके सामने mada shankh, इसको mada shankh कहते हैं। जिन लोगों को संतान उत्पन्न होने में दिक्कत आती है, परेशानी आती है, वह mada shankh रख करके अपने घर में इसकी रोज़ पूजा करें और इनसे प्रार्थना करें घी का दीपक जला करके, निश्चित रूप से आपको अच्छी संतान की प्राप्ति होगी। mada shankh इस प्रकार से काम करता है। ये सभी mada shankh हैं। तो यह शंख का चमत्कार है। आपको दिखाता हूँ अगला शंख। यह आप देख सकते हैं आपके सामने, यह surya shankh है, बड़ा और छोटा। ये surya shankh जिसके थोड़े बहुत कांटे हों, जैसे ये इसका एक छोटा सा कांटा है, ये कांटा है, ये इसमें कांटे से निकल रहे हैं, ये surya shankh कहलाते हैं। surya shankh को रख करके सूर्य भगवान की उपासना करी जाती है। तो ये surya shankh है। जिनको सूर्य संबंधित पीड़ा विशेष है तो वे surya shankh का प्रयोग कर सकते हैं। आइए अब आपको दिखाता हूँ बहुत बढ़िया चीज़। यह देखिए, ये सामान्य शंख है। इस शंख के यहाँ से यदि आप देखते हैं, इधर से आप देखते हैं, तो यह आपके लेफ्ट हैंड पे घूमता है, लेफ्ट हैंड पे यह आपके घूमता है। ये देखिए, ये हिस्सा, इसको सामान्य शंख, वामावर्ती शंख नाम से जाना जाता है। ये सामान्य तो है किंतु इसकी ऊर्जाओं का स्तर बहुत तेज है। दक्षिणावर्ती शंख देखिएगा आप, इसी प्रकार से यदि यह शंख हो, इस प्रकार का शंख, यह इसका जो मुख है आप देखेंगे, आप कैमरे में देख सकते हैं, ये राइट हैंड साइड में खुल रहा है। यह देखिए, ये लेफ्ट में खुल रहा है, ये राइट में खुल रहा है। इस प्रकार के शंख को दक्षिणावर्ती शंख कहा जाता है। किंतु दक्षिणावर्ती शंख बहुत कम निकलते हैं, बहुत रेयर हैं। ये दक्षिणावर्ती शंख नहीं है। ये उदाहरण आपको मैं दिखा रहा हूं कि किस प्रकार का हो सकता है। यह दूसरा शंख है, यह सजावट के भी काम आता है और इस शंख को बच्चे की टेबल पर रखने से सरस्वती की कृपा भी प्राप्त होती है। यह सामान्य शंख है, छोटा शंख है। तो बस उदाहरण के लिए आपको मैंने बताया है। दक्षिणावर्ती शंख हमेशा यहाँ से खुलता है। बहुत कम असली शंख जो दक्षिणावर्ती है बहुत कम निकलता है।
इस प्रकार के शंख को ही दक्षिणावर्ती कहकर बाजार में बेच दिया जाता है, किंतु यह दक्षिणावर्ती शंख नहीं है। पर इसकी पहचान में से एक ही चीज़ है कि ये लेफ्ट हैंडेड शंख है। आप यहाँ से देख सकते हैं, आपके हाथ, आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। तो ये इस प्रकार से ये शंख है, ये बजने वाला शंख है, सामान्य शंख जिसको वामावर्ती शंख भी कहते हैं। और यह जो है इस प्रकार के शंख जो इस साइड के होते हैं उनको दक्षिणावर्ती शंख कहते हैं। यह नारायण का स्वरूप माना जाता है वामावर्ती शंख। दक्षिणावर्ती शंख जो है वो माता लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। खैर असली मिले तो आपका भाग्य है, सामान्यतः दक्षिणावर्ती शंख बाजार में नहीं मिलते हैं। यह आपके सामने आप देख सकते हैं, यह केतु शंख कहलाता है। जिनको केतु और राहु की पीड़ा हो, यह छोटा स्वरूप है, यह बड़ा स्वरूप है। आप देखिए, राहु और केतु से जो लोग पीड़ित हैं, इस प्रकार के शंख को आप विष्णु मंदिर में जाकर दान दे आइए, भगवान नारायण उनको कंट्रोल कर लेंगे। आपकी जो पीड़ाएं हैं राहु संबंधित, केतु संबंधित, वो अपने आप ही कंट्रोल होने लगेंगी। इस प्रकार का यह राहु और केतु शंख कहलाता है। यह देखिए आपके सामने, यह chandra shankh कहलाता है। chandra shankh यदि आप अपने पूजा गृह में रख करके रोज इसके सामने दीपक जला करके प्रार्थना करते हैं कि हमारे मन को बलवान करो, मन के आ रहे विचारों को कंट्रोल करो, नियंत्रित करो, हमारा मन एकाग्र हो, चित्त एकाग्र हो, तो इस प्रकार के शंख जो कि चंद्र संबंधित दोषों को समाप्त करते हैं, यह शंख प्रयोग में लाया जाता है। इसको chandra shankh कहा जाता है। यह है आपके सामने ganesh shankh. इसका थोड़ा थोड़ा आकार जो है वो गणेश के समान माना जाता है। विघ्न हर्ता गणेश। आपके कोई भी कार्य रुक रहे हो, नहीं पूरे हो रहे हो, तो विधिवत ganesh shankh की पूजा करने से जीवन में आ रहे संकटों का नाश होता है। जिन लोगों को नौकरी संबंधित परेशानियां हैं, प्रमोशन नहीं हो रहे, बार बार नौकरी छूट जाती है, संतुष्टि भरी नौकरी नहीं मिल रही, वो ganesh shankh को अपने घर में स्थापित कर करके रोज सुबह शाम इसकी पूजा करें। इस प्रकार से ये ganesh shankh आपको बताया गया है। अब जहां शंख की चर्चा हो रही है वहां पे कौड़ियों की चर्चा करना भी बहुत आवश्यक है। ये सब आप मेरे सामने देख सकते हैं, यह koudiyan हैं जिसके अंतर्गत बहुत ही विशेष कौड़ी ये वाली कौड़ी है। ये बहुत पुरानी भी है, प्रचलन में भी बहुत रही है। इस प्रकार की koudiyan लक्ष्मी का स्वरूप मानी जाती हैं। इनको पीली कौड़ी नाम से भी जाना जाता है। अब पीला क्या है इसमें? इसमें केवल एक छोटी सी लाइन देखिए आप, पीले कलर की ये रहती है। यह पीले रंग की जो लाइन यहाँ पर रहती है, इसलिए इसको पीली कौड़ी नाम से जाना जाता है। पीली koudiyan लक्ष्मी का स्वरूप मानी जाती हैं। यदि दीपावली की रात को आप इनको अपनी पूजा घर में रखते हैं गोमती चक्रों के साथ या शंख के साथ, तो ये बहुत अच्छे परिणाम देने में सक्षम है। वहीं आप यह देखिए, ये जो koudiyan हैं ये माता सरस्वती का स्वरूप मानी जाती हैं। सफ़ेद koudiyan, सफ़ेद कौड़ी नाम से इनको जाना जाता है। इन कौड़ियों को रखकर भी आप अपने बच्चे के कक्ष में, अपने बेटा, आपका बच्चा, बच्चे जहाँ भी पढ़ते हैं उनके टेबल पर इनको आप स्थापित कीजिए।
उसको विद्या का अर्जन होने लग जाएगा। इसी प्रकार से जो लोग नज़र दोष से परेशान हैं, जो लोग परेशान हैं कि बार बार उनको टोक लग जाती है, जो लोग परेशान हैं कि उनके ऊपर काले जादू कर दिए जाते हैं, जो लोग परेशान हैं कि कोई भी आता जाता उनको टोक देता है, जो लोग किसी भी प्रकार के नेगेटिविटी से परेशान हैं या किसी तंत्र क्रिया से परेशान हैं, वो सदैव ही चाहें तो अपने पर्स में, जैसे लेडीज़ अपने पर्स में या जेंट्स चाहें तो अपने संगत में, अपने बैग में कहीं पर भी उसको रखें। इस प्रकार की koudiyan यदि वो रखते हैं, ये काली कौड़ी कहलाती है। इस प्रकार की koudiyan यदि ये koudiyan वो रखते हैं तो निश्चित मानिए महाकाली की कृपा से एक भी दोष आपके ऊपर नहीं लगेगा। तो ये इस प्रकार की koudiyan हैं, आप नज़दीक से देख सकते हैं चाहें तो। यह काली koudiyan कहलाती हैं, जिनको आप अपने पास सदैव रखिए। नज़र दोष से, रोक टोक से आपका हमेशा बचाव होगा। इस प्रकार से काली koudiyan प्रयोग में लाई जाती हैं। यह देखिए, यह सीप है। ये सीप जो है यह भी बहुत ज़्यादा ऊर्जात्मक माने जाते हैं। आप इन सीप को लाल वस्त्र पर, जैसा ये लाल वस्त्र है, इस प्रकार के लाल वस्त्र पर रख करके इसमें आप ग्यारह koudiyan, ये पीली कौड़ी, ग्यारह सफ़ेद कौड़ी और ग्यारह काली koudiyan आप रख सकते हैं, या एक काली कौड़ी भी आप रखेंगे तो भी वो कारगर होगी। इस प्रकार से आप रख दीजिए ये सफ़ेद koudiyan और काली कौड़ी भी आप इसमें रख दीजिए। इतना रख करके इसमें पांच गोमती चक्र डाल करके आप अपने घर में स्थापित कर दीजिए, पूजा कक्ष में स्थापित कर दीजिए। यह इस प्रकार का सेट बन जाएगा। यह भी आप इसकी नित्य पूजा अर्चना करते हैं तो सभी प्रकार की समृद्धि यह देने में सक्षम है। और एक शंख इसके साथ में हमेशा हो, चाहे वो छोटा हो, कोई आवश्यक नहीं कि आप बड़ा ही शंख लें, इस प्रकार का छोटा शंख भी आप लेते हैं तो वो भी आपको सकारात्मक ऊर्जाएं देने में सक्षम है। इस प्रकार से आप छोटा शंख भी लेते हैं तो आपको सकारात्मक ऊर्जाएं देने में सक्षम है। ये शंख बजते हैं, इतने से शंख भी बजते हैं, आप इसको बजा सकते हैं। इस प्रकार से आप इनको बजा सकते हैं और छोटे शंख भी बजते हैं, इनको बजा करके आप प्रयोग में ले सकते हैं। तो आज ये जितना भी मैंने चीज़ें आपको बताई हैं ये सब शंख से संबंधित है, जो आपको वास्तु दोष को खत्म कर देती है, नज़र दोष को खत्म कर देती है, जीवन में सुख समृद्धि देती है, आपके सारे बिगड़े काम बनने लगते हैं, आपके बने कामों में तरक्की होने लगती है, आपको नज़र से लेकर के हर चीज़, जीवन की हर चीज़, स्वास्थ्य, आरोग्य, सब कुछ देने में ये एक पूरा शंख का परिवार, ये एक अलग ही दुनिया है, समुद्री दुनिया, ये सब कुछ देने में आपको सक्षम है। सब सकारात्मक ऊर्जाएं आपको देने में सक्षम है। आप पारस शिवलिंग से अभिषेक कर सकते हैं। अब जाते जाते आपको एक महा उपाय बता देता हूँ। यदि शंख में आप पंचामृत बना करके नारायण की मूर्ति का अभिषेक करते हैं तो आपके वर्तमान जन्म ही नहीं बल्कि पूर्व जन्मों के पाप भी सदा सदा के लिए नष्ट हो जाएंगे और आप एक समाज में बहुत प्रतिष्ठित पद प्राप्त करने में सक्षम हो जाएंगे। यह था आज का महा उपाय। तो आप शंख को किसी मंदिर में, नारायण मंदिर में दान भी दे सकते हैं, उससे भी आपको बहुत, जब जब उस शंख का प्रयोग उस मंदिर में होगा उसका सारा लाभ, उसका पुण्य कर्म आपको अवश्य ही प्राप्त होगा। इस प्रकार से ये जो शंख की प्रणाली, आज हमने शंख पर बात करी। शीघ्र ही हम उपस्थित होंगे नया एपिसोड लेके, ऐसा ही क्रांतिकारी एपिसोड लेकर के।
आप अपने शहर से ये सब चीज़ें ले सकते हैं। ना मिले यदि आप परेशान हो तो आप आप सोचते हैं कि हमको यहाँ चीज़ नकली मिलेगी या कोई दिक्कत हो सकती है, तो आप हमसे भी ये सब चीज़ें मंगा सकते हैं, हम इनको भेजते हैं। और आप मेरे नंबर पर WhatsApp पर मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा नंबर है nine double eight seven nine one seven two double five. आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं, मुझे मैसेज करते हैं, देर सवेर आपको मैं उत्तर अवश्य दूंगा। और आपको लगता है ये जो भी हम मेहनत कर रहे हैं, जो भी हम समझा रहे हैं, बता रहे हैं, वो वास्तव में आपके काम की है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय चक्रधारी।